हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Kamboz Sir पर। तो आज हम देखेंगे चैप्टर नंबर आपका फाइव, जिसका नाम है रैखिक असामिकाए। तो Exercise 5.1 स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा हम बेसिक कॉन्सेप्ट समझेंगे, उसके बाद फिर हम एक्सरसाइज के क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो जैसे कि आपने समझा आ, सुना कि चैप्टर का नाम क्या है, रैखिक असामिकाए। अब आपको रैखिक समीकरण पहले से पता है कि रैखिक समीकरण क्या होता है, बट यहाँ पे आप असामिकाएँ पहली बार शायद सुन रहे होंगे, क्योंकि टेंथ में हमने ये वर्ड यूज़ नहीं किया और ना ही हमने सुना। तो पहले हम ये समझेंगे कि रैखिक असामिकाएँ क्या होती है, फिर इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे या क्या क्या इसकी कंडीशन होगी उसको हम सब देखेंगे। तो जैसा आपने देखा रैखिक असामिकाएँ, इसमें सिंपल आपके समीकरण रहेंगे, समीकरण या फिर समीकरण, सर्वसमिकाएँ आपने देखी थी किस क्लास में, नाइन टेंथ में आपने सर्वसमिका देखी थी। उसको हम किससे दिखाते हैं, एग्जांपल ले लेते हैं। कोई भी हमारा समीकरण है three x plus y equal to आपका क्या था टेन, तो यहाँ पे आप समीकरण को दिखाने के लिए किसका यूज करते थे, इक्वल टू का। ऐसे सर्वसमिका मान लेते हैं हम x माइनस वाई का होल स्क्वायर आपका होता था और आप इक्वल लगाते थे, फिर आप लिखते थे x square minus two x y plus y square. इस तरह से आप क्या दिखाते थे, एक सर्वसमिका या फिर समीकरण को दिखाते थे किसके द्वारा, बराबर के द्वारा। अब इसमें क्या होता था, आपके पास बराबर के लेफ्ट साइड में कुछ संख्याएं, वास्तविक संख्याएं या फिर आपके चर या अचर पद होते थे, और ऐसे ही राइट साइड में आपके पास चर या अचर पद होते थे, और उनको आप दिखाने के लिए किसका यूज़ करते थे, बीच में बराबर का। ठीक है, ऐसे ही आपकी सर्वसमिकाएं होती थी लेफ्ट साइड में, राइट साइड में, और बीच में आपका इसको आप दिखाते थे किससे, बराबर के निशान से। बस अब इसमें जो चेंज है, बराबर की जगह पे आपने इस किसका यूज़ करना है, इन दो चिन्हों का, और इसके अलावा आपका ये चिन्ह भी आ सकता है और ये चिन्ह। ठीक है, यानी अगर कोई भी आपका नॉर्मल समीकरण है, मान लो हमने थ्री एक्स और बराबर में आपका क्या है, वाई है, तो इसको तो आप क्या बोलेंगे, एक रैखिक समीकरण बोलेंगे। ठीक है, अब अगर यहाँ पे ये चिन्ह लग गया तब आपका जो ये समीकरण था वो आपका क्या कहलाएगा, रैखिक असामिकाएँ कहलाएंगी। ये चिन्ह लग जाए या फिर इसके अलावा आप दूसरा चिन्ह लगा दो, इसको घुमा दो आप इधर, या फिर आप इसके नीचे ये लगा दो, देखो इसका मतलब क्या होता है, इक्वल टू होता है, जो आप नीचे ये देख रहे हैं चिन्ह। और ऐसे ही अगर आप इधर घुमा दो इसके नीचे इक्वल आ गया, तो ये आपके सब जो इस तरह की कंडीशन बनेगी इसको आप क्या बोलेंगे, रैखिक असामिकाएँ बोलेंगे। क्लियर हो गया। अब इसमें जो आपके चिन्ह यूज होने हैं, ठीक है, तो नॉर्मल सी बात है, देखो चार और इधर अगर खुला है तो नौ, ठीक है, यानी क्या है नौ, जिधर मुंह खुला है वो क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, यानी चार छोटा है किससे, नौ से। ऐसे अगर हम लिख दें नौ और ये अब देखो चिन्ह घूम गया, पहले इस साइड था अब इस साइड हो गया, तो इसमें आप क्या बोलेंगे कि नौ बड़ा है किससे, चार से, या फिर चार छोटा है किससे, नौ से। आप दोनों कंडीशन इसमें बोल सकते हो। तो ये चिन्ह आपको समझ में आ गया, यानी छोटा और बड़ा, लेस देन और ग्रेटर देन।
ठीक है। यहाँ पर क्या है, नाइन है ग्रेटर देन किससे, फोर से, या फिर हम बोल सकते हैं इसमें फोर क्या है, लेस देन है किससे, नाइन से। तो ये थोड़ा सा आपका क्लियर हो गया होगा। इसके अलावा अगर हम बात करें, अगर इसी संख्या जो आपका ये समीकरण है रैखिक समीकरण, लास्ट में इसका मान कुछ निकल करके आता है, ठीक है। जब भी आपका इसका कुछ मान निकलेगा, जब भी अब आगे जब क्वेश्चन देखेंगे, मान लो आपका यही समीकरण है थ्री एक्स इक्वल टू आपका फोर है, तो यहाँ से एक्स का मान निकल करके आ गया कितना, चार बट्टे तीन। तो इसको अब संख्या रेखा पर दिखाना है और यहाँ पे अब आपका इक्वल टू का साइन नहीं होगा, यहाँ पे या तो लेस देन होगा या फिर ग्रेटर देन होगा, जो भी चिन्ह लगा होगा उसके अकॉर्डिंग आप देखेंगे। तो यहाँ पर इसका मतलब क्या है, जो एक्स का मान है वो चार बटे तीन से क्या होगा, बड़ा होगा। तो ऐसे ही अब चार बटे तीन बड़ा होगा तो आप ये देख लीजिए कि इसका मान किधर जाएगा। मान लो यहाँ पे आपने चार बटे तीन लिखा, फिर इधर आपका मान लो तीन बटे तीन आ गया, फिर दो बटे तीन आ गया, तो ये देखो एक्स का मान क्या होगा, बड़ा होगा। यानी संख्या रेखा पर आपने सिंपल क्या कर देना है, ऐसे इस तरह से आपने संख्या बनानी सेट और ये निशान लगा देना, यानी जो कंडीशन आपके पास होगी उसके अकॉर्डिंग आपने चिन्ह लगा देना है। अभी जब क्वेश्चन करेंगे इसको आप बहुत अच्छे से और समझ जाएंगे। अब इसमें और जो मेन पॉइंट है वो हम यहाँ पर अब समझने वाले हैं। मेन था कि आपको ये रैखिक असमीकरण समझाना, वो आपको समझ में आ गया कि बस इक्वल की जगह पर आपका लेस देन ग्रेटर देन या फिर लेस देन इक्वल टू या फिर ग्रेटर देन इक्वल टू का साइन आता है, तब आपको आप उसको क्या बोलेंगे, रैखिक असामिकाएं बोलेंगे। फिर उसके बाद बात करते हैं कंडीशन, जो शर्तें हैं या फिर नियम है रैखिक असामिकाएं की। तो इसमें बोला है, अब पहले तो आपको ये समझ में आ गया कि पहली जो शर्त है वो यही है, ठीक है, यानी बराबर की जगह पर ये चिन्ह लगे होंगे, ये आपकी होगी पहली शर्त। अब चलता हूँ लेकर के आपको दूसरी शर्त पर। दूसरी शर्त में क्या होगा, दोनों तरफ, यानी आपके अब पता है कि जैसे मान लो थ्री एक्स प्लस वाई है, ठीक है, और इधर आपका मान लो फाइव एक्स प्लस सेवन है। अब अगर आप दोनों तरफ कुछ जोड़ते हैं, यानी ये आपका लेफ्ट हैंड साइड हो जाएगी, ये राइट हैंड साइड हो जाएगी, तो दोनों पक्षों में अगर आप कुछ भी जोड़ते या घटाते हैं तो आप लिखेंगे दोनों पक्षों में समान संख्या, दोनों पक्षों में, अगर ये आपने समझ लिया तो आगे कुछ भी दिक्कत नहीं होना है। दोनों पक्षों में समान संख्या जोड़ने व घटाने पर, जोड़ने व घटाने पर जो हमारी असामिका है, ठीक है, जो रैखिक असामिकाएं होंगी या फिर असामिका होंगी वो क्या रहेंगी, अपरिवर्तित रहेंगी, ठीक है। घटाने पर असामिकाएं असामिकाएं नहीं बदलती। अब इसका मतलब क्या हुआ, तो देखो इसका मतलब बच्चों क्या हुआ कि यहाँ पर अगर मान लो आपने दोनों तरफ इधर आपने सात घटाया, इधर आपने सात घटाया, तो ये चिन्ह क्या होगा, ये चिन्ह बदलेगा नहीं, ठीक है। अभी ऐसी कंडीशन भी आएगी कि जब आप इधर घटाएंगे या इधर कुछ जोड़ेंगे तो ये क्या हो जाएगा, चिन्ह बदल जाएगा। तो देखो इस कंडीशन में अगर आप दोनों पक्षों में कुछ जोड़ते हैं, और ये ध्यान रखना है कि दोनों क्या होने चाहिए, पॉजिटिव नंबर होने चाहिए, ठीक है, पॉजिटिव नेगेटिव जो भी हो दोनों जो आ, मतलब आपको जोड़ रहे हैं या फिर घटा रहे हैं, तो उस कंडीशन में आपका ये जो चिन्ह है वैसे का वैसे ही रहेगा, इसमें चिन्ह नहीं बदलेगा।
तीसरी कंडीशन में क्या है, उसमें आ जाएगा अगर आप दोनों तरफ क्या कर रहे हैं, धन संख्या से यानी पॉजिटिव धनात्मक संख्या, ये अब यहाँ पे आपने खास करके याद रखना है क्योंकि यहीं पर आपका पूरा आ, पंगा होने वाला है। धनात्मक संख्या से क्या करने पर, गुणा या भाग करने पर, गुणा या फिर भाग, शॉर्ट में लिख दे रहा हूँ। अगर आप असमिका में क्या कर रहे हैं, धनात्मक संख्या से दोनों पक्षों में गुणा या भाग। अब एक चीज ये याद रखना है कि अगर आप इधर पांच से गुणा करा रहे हैं तो इधर नहीं कराए तो आपकी समीका क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। अगर आप इधर पांच से गुणा कराए तो इधर भी आपको पांच से गुणा करानी पड़ेगी, ठीक है। तो जैसे हम क्वेश्चन करेंगे वहां पर आप इसको बहुत अच्छे समझ जाएंगे। तो धनात्मक संख्या होनी चाहिए किसमें, जिससे भी आप गुणा या भाग कराएंगे, तो इस कंडीशन में भी जो आपकी असमिका रहेगी वो अपरिवर्तित रहेगी, यानी बदलेगी नहीं, अपरिवर्तित रहेगी, ठीक है। इस कंडीशन में भी आपकी जो समीका सर्वसमिका होगी, सर्वसमिका कह रहा हूँ, असमिका होगी, वो क्या होगी, नहीं बदलेगी, नहीं बदलेगी। खत्म, क्लियर हो गया। यानी अगर पहला तो ये था चिन्ह, ये है आपके, यही चिन्ह इस्तेमाल होंगे असमिका में। फिर दूसरे नंबर में था कि अगर दोनों पक्षों में आप जोड़ रहे हैं या कुछ घटा रहे हैं तो ये चिन्ह नहीं बदलेंगे, चाहे वो लेस देन को ग्रेटर देन को, जो है वैसे का वैसा रहेगा। या फिर आप दोनों पक्षों में और कैसे होनी चाहिए, धनात्मक संख्या, यानी प्लस में सारी संख्या होनी चाहिए, जिससे आप गुणा या भाग कराएंगे तब भी जो आपके ये चिन्ह है वो नहीं बदलेंगे। अब कब बदलेंगे वो कंडीशन आप यहाँ पर याद कर लीजिए। और चिन्ह कब बदल जाएगा, यानी लेस देन होगा तो ग्रेटर देन बन जाएगा, ग्रेटर देन होगा तो लेस देन बन जाएगा। अगर आप दोनों पक्षों में, ठीक है, क्या करा रहे हैं, माइनस से दोनों पक्षों में, और ये देखना ये समान रहेगा, ये नहीं कि आप इधर सात जोड़ रहे हो और इधर आप पांच जोड़ रहे हो, तो दोनों पक्षों में जो संख्या ले रहे हो वो दोनों पक्षों में आएगी। तो दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में समान ऋण संख्या, ऋण या फिर ऋणात्मक संख्या, जैसे आपने ऊपर देखा ना कि धनात्मक संख्या से गुणा या भाग करने पर, तो जब यहाँ पे आप ऋण संख्या, इसको थोड़ा इधर कर लेते हैं और यहाँ पे बहुत अच्छे से इसको हम लिख लेते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका क्या, ऋण संख्या। देखो दोनों पक्षों में समान ऋण संख्या से, ऋण संख्या आप यहाँ पे एग्जांपल ले लेते हैं कि माइनस ए, अब माइनस ए की जगह पे आप कोई भी संख्या ले सकते हैं, ठीक है। तो अगर माइनस ए का गुणा या भाग कराएंगे, का गुणा या भाग कराएंगे, तब जो असमिका है वो क्या हो जाएगी, परिवर्तित हो जाएगी, परिवर्तित हो जाएगी।
एग्जाम्पल के लिए हम ले लेते हैं कि आपका ये है बना हुआ माइनस का x और इधर है आपका ग्रेटर देन सेवन, ठीक है। अब आपने देखो नॉर्मली क्या करना होता है, माइनस हटाना होता है। तो अब यहाँ पे आप क्या करेंगे, दोनों पक्षों में क्या करने पर माइनस से गुणा करने पर, अब आप माइनस से गुणा करेंगे तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, इधर क्या हो जाएगा माइनस का सात हो जाएगा। बट जब आप गुणा कराएंगे, देखो ये आपका माइनस से गुणा कराई, यहाँ पे आप लिखेंगे दोनों पक्षों में माइनस एक से गुणा कराने पर, दोनों पक्षों में दोनों पक्षों में माइनस एक से गुणा। अभी हमने क्या देखा, गुणा या भाग कराएंगे तो क्या हो जाएगा, परिवर्तित हो जाएगी असमिका। तो परिवर्तित कैसे होगी, तो देखो अभी आपका क्या है, x बड़ा है सात से, तो जब आप ये करा देंगे गुणा तो देखो माइनस का था प्लस का x बन जाएगा, और ये जो चिन्ह था आपका x बड़ा था सात से, बट जब आपने माइनस से गुणा या भाग करा दी तो ये आपका क्या बन जाएगा, अपोजिट हो जाएगा। अब यहाँ पे जो कंडीशन बनी देखो यहाँ पे यहाँ पे हम क्या देखेंगे कि माइनस सात बड़ा है किससे, x से। तो इस तरह से आपकी जो असमिका होगी वो क्या हो जाएगी, बदल जाएगी। ये जो मेन पॉइंट आपको याद करने थे वो इतने ही है। पहले आपने देखा रैखिक असमिका यानी बराबर की जगह पे अगर इन चारों में से कोई चिन्ह यूज हो गया तो आप उसको क्या बोलेंगे, असमिका बोलेंगे। असमिका में क्या क्या कंडीशन है, दोनों पक्षों में समान संख्या जोड़ने और घटाने पर जो समिका है वो नहीं बदलेगी। इसमें नॉर्मली आपको क्या करना होता है, एक्स का मान ही निकालना होता है। आपको कोई भी असमिका दी होगी और बस बोला होगा कि इसमें से मान निकालो। अभी क्वेश्चन करेंगे बहुत अच्छे से आप इसको समझ जाएंगे। तो नॉर्मली इसमें एक्स का मान निकालना है तो पहली कंडीशन आपने देखी कि चिन्ह ये होने चाहिए, फिर दोनों पक्षों में अगर समान जोड़ रहे हैं या घटा रहे हैं तो समीकरण नहीं बदलेंगे यानी चिन्ह नहीं बदलेंगे। फिर समान संख्या यानी धनात्मक संख्या प्लस संख्या से आप गुणा या भाग करा रहे हैं तब भी समीकरण नहीं बदलेगी असमिका। और अगर आप माइनस संख्या से गुणा या भाग करा रहे हैं तब आपकी जो असमिका होगी वो क्या हो जाएगी, परिवर्तित हो जाएगी। तो बेसिक कॉन्सेप्ट में इतना ही। I hope बच्चों इसको आप अच्छे से समझ गए होंगे। तो अब लेकर के चलता हूँ आपको सीधा एक्सरसाइज के क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट यहाँ पे आप देख रहे हैं फर्स्ट नंबर, इस क्वेश्चन में बच्चों आपसे कहा है कि हल कीजिए और बोला है जो फर्स्ट नंबर में दे रखा है आपको चौबीस एक्स चौबीस एक्स और यहाँ पे बोला है क्या है, सौ बड़ा है किससे, चौबीस एक्स से, या फिर आप बोल सकते हैं कि चौबीस एक्स छोटा है किससे, हंड्रेड से। अब यहाँ आपको फर्स्ट नंबर, अब फर्स्ट नंबर सॉल्व करने से पहले तो हम यहाँ पे एक्स को सिंगल करेंगे, ठीक है। अब नॉर्मली जितने भी क्वेश्चन आप देखेंगे सभी में आपको क्या करना है, एक्स को अकेले करना है। अब अकेले कैसे करेंगे, इधर चौबीस है तो मुझे किसी भी तरह से क्या करना है, यहाँ से चौबीस को हटाना है। अभी हमने तीन नियम पढ़े, हमें क्या करना है, दोनों पक्षों में अगर कुछ चेंज करना है तो दोनों पक्षों में हमें समान चेंज करने होंगे। अगर इधर मैं माइनस चार ले रहा हूँ तो मुझे इधर भी माइनस चार लेना पड़ेगा। तो सिंपल मैं यहाँ पे लिखूंगा दोनों पक्षों में, तो मुझे चौबीस हटाना है तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे चौबीस से भाग दे देता हूँ, बस यही तो कर सकते हैं चौबीस को हटाने के लिए। इसके अलावा और कोई आपके पास आइडिया है या दिमाग है तो आप बताइए मुझे कमेंट बॉक्स में। तो फिलहाल तो यही दिख रहा है कि चौबीस को हटाने के लिए चौबीस से भाग दे देता हूँ मैं इधर एक्स को अकेला करने के लिए। तो दोनों पक्षों में दोनों पक्षों में चौबीस से भाग करने पर, तो आप लिखेंगे पूरा चौबीस से भाग करने पर। तो जब आप चौबीस से भाग देंगे तो ये देखो आपका बन जाएगा।
चौबीस एक्स बट्टे चौबीस और इधर आपका बन जाएगा सौ बट्टे चौबीस। अगर हम यहाँ पर माइनस का चौबीस लिखते, ठीक है, मान लो अगर अगर हमारे पास यहाँ पे माइनस होता, माइनस चौबीस एक्स, तो मुझे तो प्लस एक्स चाहिए, तो फिर हम क्या करते हैं यहाँ पे माइनस चौबीस से भाग देने पर तब ये जो आपका चिन्ह था, ठीक है, यानी जो twenty four x less than hundred है वो आपका क्या बन जाता, ग्रेटर देन, यानी ये वाला चिन्ह बदल के ये हो जाता, ठीक है। ये आपको समझ में आ गया जो हमने अभी चौथा नियम समझा लास्ट में। अब यहाँ पे देखो इस चौबीस से ये चौबीस हो जाएगा कैंसिल, बचेगा आपके पास x less than hundred upon twenty four, ठीक है, यानी x का जो भी मान आएगा वो इससे छोटा होगा। और अगर मैं आपके सामने सौ बट्टे चौबीस को सॉल्व करूँ तो देख लेते हैं हमारे पास, और यहाँ पे बोला है पहला x, वो तो हम बाद में देखते हैं, पहले हम इसको चलो सॉल्व कर लेते हैं। देखो यहाँ पे आप सॉल्व कीजिए और छोटा करना चाहे तो हम कर सकते हैं छः चार दो से भाग दे दो, दो से दोनों में दे दो, यहाँ पे दो कम दो, दो दूनी चार, ऊपर आएगा दो पंजे दस, जीरो का जीरो, फिर आप दे दो किससे, दो से, दो छंग बारह, दो दूनी चार, दो पंजे दस, कितना आ गया पच्चीस बट्टे छः, यानी x आ गया आपके पास पच्चीस बट्टे छः, ठीक हो गया। तो अब अगर मैं इसको और छोटा करना चाहूँ तो सिंपल छः से भाग दे दो पच्चीस से, तो छः बारह छः तीन अट्ठारह, सॉरी छः चौको हो जाएगा चौबीस, ठीक है, यहाँ पर कितना आएगा चौबीस, एक बचेगा, पॉइंट लगाया आपने जीरो लगा दिया, फिर छः कम छः, ऐसी चार, फिर आप पॉइंट है ऑलरेडी जीरो बढ़ा सकते हैं, छः छंग छत्तीस, यानी चार दशमलव एक छः आ गया। तो ये सिर्फ आपको समझाने के लिए कि चार दशमलव एक छः आ गया, यानी x का जो मान होगा वो चार दशमलव एक छः से छोटा होगा या बड़ा होगा, बताओ फटाफट बताओ कि चार दशमलव एक छः से छोटा होगा या फिर बड़ा होगा। तो आप नॉर्मली बोलेंगे कि छोटा ही होगा, ठीक है। ये जो कंडीशन है, यानी इसमें ये कंडीशन है x क्या है पच्चीस बट्टे छः से छोटा होना चाहिए। अब इसमें हमें तो जो दो पार्ट दे रखे हैं उन दोनों पार्ट्स को हम यहाँ पे देखने वाले हैं। अभी आपके पास कितना है चार दशमलव एक छः, ठीक है। तो अभी हम इसको समझने के लिए एक साइड में लिख लेते हैं चार दशमलव एक छः, ये आप कर भी सकते हैं, नहीं तो आप इतना लिखेंगे तो भी काफ़ी है। अब इसमें जो आपको फर्स्ट नंबर दिया है x एक प्राकृतिक संख्या है, x एक प्राकृत संख्या है, तब अब जब आपके पास ये आपने x का मान निकाल लिया और बोला है x एक प्राकृतिक संख्या है, ठीक है, तो अब आपके पास जो कंडीशन आई है वो आई है x less than twenty five upon six, ठीक है, और यहाँ पे आप लिख देंगे और x जो बिलोंग कर रहा है वो किसमें कर रहा है, नेचुरल नंबर में, ये आपको देखना है प्राकृतिक संख्या है, तो यहाँ पे हमने लगा दिया जो x है, x के जो मान है वो कैसे हैं, नेचुरल यानी प्राकृत है। अब प्राकृत आपको क्या पता होना चाहिए, प्राकृतिक संख्या कहाँ से स्टार्ट होती है, आपकी एक से लेकर के अनंत तक जाती है, ठीक है, एक से लेकर के इन्फिनिटिव तक जाती है, ये आपने याद कर लेना है। तो बताओ अगर मैं इसके मान की बात करूँ या असमिका का जो हल निकल करके आएगा, देखो x बराबर अब देखो चार दशमलव एक छः, अब जो x का मान है वो क्या है, चार दशमलव एक छः से छोटा होना चाहिए, और प्राकृतिक संख्या यानी उसमें आपकी एक दो तीन चार पाँच पूर्णांक संख्या आएंगी। अब जो मान है वो आपके कैसे हैं, चार से छोटे होने चाहिए। देखो चार तो ऑलरेडी है आपके पास, ठीक है, तो यानी चार चार दशमलव एक छः से छोटी अगर हम प्राकृतिक संख्या की बात करें तो देखो आपका कौन कौन सा आ जाएगा, चार तीन दो एक, ठीक है। अब यहाँ पे हम जीरो और इससे नेगेटिव में क्यों क्यों जाएंगे, क्यों नहीं जाएंगे, क्यों, क्योंकि हमारे पास जो क्वेश्चन में बोला है वो है प्राकृतिक संख्या। प्राकृतिक संख्या कहाँ से, एक से अनंत तक, ठीक है। तो x एक जब प्राकृतिक संख्या होगी तो हमारा प्राकृतिक संख्या कहाँ से, एक से लेकर स्टार्ट होता है। तो इस तरह से हम लास्ट में क्या लिखेंगे कि दी गई असमिका का हल क्या हो जाएगा, दी गई असमिका का हल, ठीक है। x का जो भी लास्ट में मान निकलेगा वो आपने यहाँ पर लिख देना। तो x बराबर हो जाएगा आपका देखो एक दो तीन चार, खत्म। बस इतना काम आपने इसमें कर देना है, कंप्लीट। यहाँ तक कोई दिक्कत। पहले नंबर में आपसे बोला था कि x एक प्राकृतिक संख्या है, तब आपके लिए x के ये मान निकल करके आ जाएंगे। अब दूसरा बोला है x एक पूर्णांक है, पूर्णांक यानी पूरी पूरी संख्या। अब पूर्णांक में आपका क्या आता है, जीरो भी शामिल होता है, होता है बिल्कुल। नेगेटिव सारी संख्याएं वो भी शामिल होती हैं, पॉजिटिव सारी संख्या, धनात्मक और ऋणात्मक वो भी सारी संख्या आ जाती है। तो नंबर हम यहाँ पे कर लेते हैं सेकंड। देखो सेकंड तो आपको ऊपर लिखा है कि x एक क्या है, पूर्णांक संख्या है। तो फिर आप पहले तो आप ये लिख लेंगे जैसे कि x एक प्राकृतिक संख्या थी, यहाँ पे x एक पूर्णांक संख्या, चलो लिख ही देता हूँ फिर आप बोलोगे x एक क्या है, पूर्णांक है। तब जो आपको सामने मान निकाला है x जो है लेस देन है ट्वेंटी फाइव अपॉन सिक्स के, और यहाँ पे जो x जो बिलोंग कर रहा है, बताओ अब x किस में बिलोंग कर रहा है, x क्या है, पूर्णांक संख्या है। पूर्णांक संख्या आप यहाँ पे इंटीजर बोल सकते हैं, और इंटीजर को किससे दिखाते हैं, z से, ठीक है, z या फिर आप यहाँ पे खाली लिख सकते हैं पूर्णांक, ठीक है। अब जब x का मान क्या है, पूर्णांक संख्या है, तो पूर्णांक संख्या में देखो x का मान पच्चीस बट्टे छः से छोटा कौन कौन सा आएगा, तो आप बोलेंगे कि सर पहला देखो अगर हमसे नॉर्मल सी बात है कि अगर आप x का मान छोटा करोगे तो x आ जाएगा आपका देखो चार, पूर्णांक संख्या देखो आपके पास कितना आया था, चार दशमलव क्या आया था, चार दशमलव एक छः आया था। तो पूर्णांक संख्या आपकी उससे क्या हो जाएगी, चार दशमलव एक छः से छोटी। अब x का मान क्या है, इससे छोटा आएगा, यानी चार दशमलव एक छः से छोटा, और पूर्णांक संख्या यानी पूर्णांक आपकी पूरी पूरी संख्या होती है, सौ हो गया, पाँच सौ हो गया, ये क्या है, पूर्णांक संख्या है। नेगेटिव भी होती है, पॉजिटिव भी होती है, बट पॉजिटिव कहाँ से लेनी है हमने, इससे छोटी, पच्चीस बट्टे छः से छोटी। तो पहले हो जाएगा आपकी चार, फिर तीन, फिर दो, फिर एक। अब आगे जाएंगे या नहीं जाएंगे बताओ, तो बिल्कुल जाएंगे। क्यों, क्योंकि यहाँ पे हमको बोला है कैसी संख्या है, पूर्णांक संख्या है। तो पूर्णांक में हमको पता है नेगेटिव जीरो भी आता है और इसमें सारी नेगेटिव संख्याएं भी आती है, और कहाँ तक चलते जाएगा ये, इन्फिनेटिव तक, यानी अनंत तक जाएगा। तो आपने डॉट डॉट करके छोड़ देना है इन्फिनेटिव तक, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिख देंगे दी गई असमिका का हल, दी गई असमिका का हल ठीक है, दी गई असामिका का हल क्या हो जाएगा बताओ। तो यहाँ पर नॉर्मली आप क्या लिखेंगे, x बराबर आ जाएगा देखो डॉट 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 करके यहाँ पे आप माइनस का इन्फिनिटिव बना दो और इधर आ जाएगा आपका क्या, माइनस दो माइनस एक, फिर जीरो, फिर एक, फिर दो, फिर तीन, फिर चार, खत्म। इसी के साथ आपका कौन सा नंबर, फर्स्ट। आई होप बच्चों इसको आप अच्छे से समझ गए होंगे। कोई भी डाउट कोई भी दिक्कत आप कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ सकते हैं एनी टाइम। चलता हूँ लेकर के अब आपको नंबर सेकंड पर। सेकंड नंबर भी यही है पूरा सेम टू सेम। अब इसमें आपसे कहा है हल कीजिए, फिर पहले तो हम क्या कर लेते हैं, हल कर लेते हैं, फिर बोला x एक प्राकृतिक संख्या है और x एक पूर्णांक संख्या है। तो इसके लिए अब आपको क्या करना पड़ेगा, x को अकेला करना है। तो देख लेते हैं क्या कंडीशन बनती है। तो पहले तो आप लिखेंगे दिया है या फिर दी गई असामिका है, क्या दे रखा है उसको लिख लो। दे रखा है आपको माइनस का बारह एक्स बड़ा है किससे, प्लस तीस से। अब मुझे यहाँ से माइनस बारह को हटाना है। अभी थोड़ी देर पहले अगर मैं नियम की बात करूँ तो हमने चौथा नियम क्या पढ़ा था, उसमें हमने लिखा था कि दोनों पक्षों में समान ऋण संख्या से अगर गुणा या भाग करते हैं तो वो क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। लेस देन है तो ग्रेटर और ग्रेटर देन है तो लेस देन बन जाएगा। तो बस वही चीज़ यहाँ पे अब आपकी देखो निकल करके आ रही है। अब यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, माइनस बारह से भाग करेंगे, तो माइनस की संख्या है तो ये जो चिन्ह है वो बदल जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे दोनों पक्षों में, नॉर्मली जो आपका लक्ष्य है वो है x को अकेला करना, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में माइनस बारह से भाग करने पर, ठीक है। जब हम दोनों पक्षों में माइनस बारह से भाग भाग करेंगे तो माइनस बारह एक्स बट्टे माइनस बारह बन जाएगा और इधर आपका आ जाएगा देखो क्या चिन्ह बदल जाएगा, आ जाएगा आपका तीस बट्टे माइनस बारह, माइनस बारह से माइनस बारह खत्म, बचा आपके पास x लेस देन क्या हो जाएगा माइनस थर्टी अपॉन ट्वेल्व, ठीक है। और इसी को अगर हम थोड़ा सा और आगे सॉल्व कर ले, जैसे अभी थोड़ी देर पहले किया था, तो छः दूनी बारह, छः पंजे तीस, क्या आ गया माइनस का पाँच बट्टे दो, ठीक है। ये आपका असामिका का असामिका निकल करके आगे जब आपने x का मान यहाँ पर निकाला। अब जो हमें कंडीशन दे रखी है उसके अकॉर्डिंग हम चलते हैं। पहला बोला है हमें इसमें क्या, x एक प्राकृत संख्या है। नंबर एक बोला है x एक क्या है, प्राकृत संख्या है।
अब प्राकृतिक संख्या है तो नंबर फर्स्ट डाल दिया हमने, और जो असामिका आई वो लिख लेते हैं। असामिका क्या है हमारे पास, x is less than minus five upon two, यानी x का मान माइनस पाँच बट्टे दो से छोटा है। तो अगर हम इसको सॉल्व कर रहे थे तो दो का भाग पाँच में, तो दो दूनी चार बचा एक, पॉइंट लगाया जीरो, दो पंजे दस, यानी इसको हम लिख सकते हैं देखो माइनस का दो दशमलव पाँच, माइनस का दो दशमलव पाँच, यानी x का जो मान आएगा माइनस दो दशमलव पाँच से क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए। बट क्वेश्चन में आपको क्या बोला, प्राकृत संख्या बोली है, तो देखो x का मान माइनस में आएगा, आ ही नहीं सकता, क्योंकि प्राकृतिक संख्या में आपकी क्या आती है, प्लस की एक से लेकर के अनंत तक चलती है आपकी संख्या, तो x का मान क्या होगा, माइनस तो हो ही नहीं सकता, ठीक है, क्योंकि प्राकृतिक संख्या कंडीशन दे रखी है, यहाँ पे x का जो मान आ रहा है वो माइनस पाँच बटे दो से क्या आना चाहिए, छोटा आना चाहिए, यानी माइनस और माइनस की तरफ जाएगा, तो ये तो पॉसिबल नहीं है। तो इसके लिए सिर्फ आपने क्या लिख देनी है बच्चों, एक लाइन लिख देनी है कि जो है x क्या है, ऋणात्मक है, ठीक है। इधर ये आपको समझ में आ गया होगा। तो नॉर्मली हम क्या लिख देंगे यहाँ पर, x क्या है, x लिख देंगे ऋणात्मक है, x क्या है, ऋणात्मक है, ठीक है। तब कोई भी प्राकृतिक संख्या समीकरण के मान को संतुष्ट नहीं करेगी, ठीक है। x ऋणात्मक है, अतः असमिका का हल क्या होगा, अतः असमी तब अतः असमिका का हल, लास्ट में आप लिख रहे थे ना यहाँ पर कि दी गई असमिका का हल, तो x बराबर इतना, तो अब जो आप यहाँ पे लिखेंगे तो ये तो आ गया असमिका का हल, और यहाँ पे आप लिख देंगे कि कोई कोई नहीं, कोई हल नहीं, ठीक है, कोई हल नहीं। I hope बच्चों इसको समझ में आप आ, समझ गए होंगे आप, क्योंकि देखो ऋणात्मक है बट हमने बोला प्राकृतिक संख्या, तो अगर यहाँ पे प्लस आता तब तो हम कुछ ना कुछ करते, तो अगर मान लो प्लस का पाँच भी आ जाता तो हम यहाँ पे चार तीन दो एक लिख के छोड़ देते, ठीक है। बट प्राकृतिक संख्या में नेगेटिव संख्या आती नहीं, इसलिए हमने क्या लिख दिया कि इसका कोई हल नहीं है। अब यहीं पर इसके नीचे हम देख लेते हैं नंबर सेकंड भी, तो नंबर सेकंड में देख लेते हैं क्या बनता है। नंबर सेकंड में आपसे कहा है x एक पूर्णांक संख्या है, x एक, अब पूर्णांक में देखो आपका जीरो भी आता है माइनस भी आता है, तो यहाँ पर आपका कुछ ना कुछ निकलेगा, x एक पूर्णांक है, ठीक है। तो जो समी असमिका है उसको लिख लेते हैं, या दी गई असमिका, ठीक है। तो यहाँ पे x आपको दे रखा है less than minus five by two, और इसका मान अभी आपने देखा दो दशमलव दो पाँच, दो दशमलव पाँच, दो दशमलव दो पाँच, माइनस के दो दशमलव पाँच से क्या छोटा, यानी नेगेटिव की तरफ आपके सारे मान जाएंगे। तो इसके बाद अगला जो मान आएगा वो क्या आएगा, माइनस थ्री आएगा, अगर हम पूर्णांक संख्या की बात करें, ठीक है, पूर्णांक संख्या यानी पूरी पूरी संख्या। तो यहाँ पे आप लिखेंगे x का हल, x का हल या फिर असामिका का हल। तो यहाँ पे आप लिख देंगे बराबर करके। अब देखो माइनस दो से और छोटा, और आपको पता होगा कि जैसे जैसे आप इधर जाते हैं तो ये मान छोटे होते जाते हैं, ठीक है। तो माइनस दो से और छोटा करना है तो देखो पहला आपका माइनस तीन, माइनस चार, इस तरह से आपका ये अनंत तक चलते जाएगा। तो यहाँ पे आप लिख देंगे क्या, माइनस तीन, यहाँ पे दो से तो ज़्यादा ही आ रहा है तो माइनस तीन से स्टार्ट करेंगे, फिर माइनस चार, माइनस पाँच, और इस तरह से आपका ये कंटिन्यू रहेगा इन्फिनिटी तक, ठीक है, माइनस के तीन से लेकर के इन्फिनिटी तक, ठीक हो गया। या फिर इसको आप उल्टा भी कर सकते हैं, माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक करके, सॉरी माइनस नहीं, इधर आपका बढ़ता जाएगा। कंप्लीट। इसी के साथ आपका क्वेश्चन नंबर कौन सा, सेकंड भी हो चुका है कंप्लीट। आई होप बच्चों इसको भी आप अच्छे से समझ गए होंगे। अब चलते हैं आपके next question, question number third पर। क्वेश्चन नंबर थर्ड भी आपका वैसे ही है, सेम टू सेम। तो पहले आप खुद से ट्राई करेंगे, नहीं होगा तो फिर आप यहाँ पर इसका सॉल्यूशन देखेंगे। तो अब इसको हम थोड़ा सा शॉर्ट में करेंगे। दे रखा है आपको five x minus three less than seven, ठीक है, यानी सात बड़ा है इससे। अब हमें क्या करना है, एक्स को सिंगल करना है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे दोनों पक्षों में क्या करने पर, दोनों पक्षों में, अब मुझे यहाँ से तीन हटाना है, अगर मैं यहाँ पे तीन जोड़ दूं दोनों पक्षों में तो प्लस का तीन इधर आएगा, प्लस का तीन इधर आएगा, तो देखो प्लस तीन से माइनस तीन खत्म, क्या बचेगा फाइव एक्स। तो दोनों पक्षों में तीन जोड़ने पर देखो x को अकेला करना है और आपको ऐसे करना है कि आ, कि दोनों तरफ आप बराबर लेकर के चले। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा फाइव एक्स माइनस तीन प्लस तीन मैंने इधर जोड़ा, फिर आपका ये आ गया और इधर सात प्लस तीन, प्लस तीन से माइनस तीन खत्म, बचा आपके पास क्या फाइव एक्स, और इधर आपका हो जाएगा क्या दस। अब मुझे पाँच को हटाना है तो आपकी अब पाँच को हटाने के लिए पाँच से भाग दे दो, तो फिर लिखेंगे दोनों पक्षों में पाँच से भाग करने पर, दोनों पक्षों में पाँच से भाग करने पर। तो देखो पाँच से भाग करेंगे, अगर माइनस पाँच से भाग करते तो ये चिन्ह आपका क्या होता है बदल जाता है, बट अभी नहीं बदलेगा क्योंकि कैसा है प्लस में हम कर रहे हैं। तो जब हम पाँच से भाग देंगे तो पाँच एक्स बट्टे हो जाएगा पाँच, इधर आ जाएगा आपका दस बट्टे पाँच, पाँच से पाँच खत्म, पाँच से पाँच दूनी दस, ठीक है। तो यहाँ पर जो x आ गया वो कितना आ गया दो, ठीक है। x कितना आ गया, x less than equal to two. अब इसमें आपको दो चीज़ें दे रखी है, पहला है आपका x एक क्या है पूर्णांक है, x एक पूर्णांक, और असामिका जो आपको दे रखी है x लेस देन टू और पूर्णांक है, पूर्णांक में आपको पता है कि जो भी मान होंगे वो x से यानी दो से क्या होंगे छोटे होंगे, x का जो मान है वो दो से छोटा होगा। तो बताओ इसका आंसर क्या आ जाएगा, पूर्णांक में आपको पता है जीरो भी आएगा, नेगेटिव सारी संख्या आएंगी, तो यहाँ पे आप लिखेंगे x का हल या फिर असामिका का हल लिखेंगे, ठीक है, बराबर कर दीजिए। तो दो से छोटा है यानी आपका एक आ जाएगा। फिर उसके बाद आप कहाँ से स्टार्ट करें, देखो एक आ गया, फिर जीरो, फिर आपका माइनस एक, फिर माइनस दो, और ये बताओ कहाँ तक जाएगा, अनंत तक चलते रहेगा। I hope बच्चों अब आपको ये अच्छे से समझ में आने लग गया होगा। नंबर सेकंड है आपका, इसमें क्या है, x एक वास्तविक संख्या है, x एक वास्तविक संख्या है, x एक वास्तविक संख्या है। अब वास्तविक संख्या आपको पता है क्या होती है, वास्तविक संख्या जिसमें आपकी परिमेय व अपरिमेय सभी प्रकार की संख्याएं शामिल होती हैं। तो वास्तविक संख्या में देखो बच्चों आपका सेम यही आंसर आ जाएगा, यानी कहाँ से कहाँ तक, देखो आपने जो ऊपर पहले लिखा वही आपका यहाँ पर आ जाएगा। वास्तविक संख्या में देखो आपका आ जाएगा नॉर्मली, यहाँ पे आप लिखेंगे x का हल, तो वास्तविक संख्या में देखो बच्चों आपका क्या आ जाएगा, दो से माइनस इन्फिनिटिव, ठीक है, दो से माइनस इन्फिनिटिव, वही सेम कंडीशन आ गई जो आपने अभी थोड़ी देर पहले देखी, ठीक है, इसमें कोई आपका डिफरेंस नहीं आएगा। जब वास्तविक संख्या आ गई तो इसमें आपकी जो संख्या है वो भी आपकी इसमें शामिल हो जाएगी, क्लियर है। तो x क्या आ गया आपका दो से लेकर के माइनस इन्फिनिटी, देखो माइनस इन्फिनिटी तक आपका ये पहले जा ही रहा था, ये माइनस का इन्फिनिटिव है, ठीक है, प्लस का नहीं लेना, इसको सही कर लेना। पहले भी क्या आया था, पहले भी एक जगह शायद मैंने इन्फिनिटिव यहाँ पे देखो डॉट डॉट करके छोड़ दिया, यानी कंटिन्यू है, तो यहाँ पे आपने माइनस इन्फिनिटिव डाल देना या ना डालें कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक हो गया। अब उसके बाद अगर हम बात करें नेक्स्ट, तो ये तो आपका क्वेश्चन नंबर जो थर्ड है वो हो चुका है कंप्लीट। देखते हैं नंबर फोर को, तो नंबर फोर पर लेकर के चलता हूँ आपको। अब इसमें आपसे कहा है थ्री एक्स प्लस आठ बड़ा है दो से, थ्री एक्स प्लस आठ बड़ा है किससे, दो से। यहाँ पे फिर अब आप आठ को एक्स को अकेला करना, प्लस का आठ है तो अब आपको क्या करना पड़ेगा, दोनों पक्षों में माइनस आठ घटाने पर, तो दोनों पक्षों में माइनस आठ क्या करने पर, घटाने पर, तो यहाँ पे आपका बन जाएगा थ्री एक्स प्लस आठ माइनस आठ greater than sorry less than two, और इधर भी आपको माइनस क्या करना है, आठ करना है, घटाना है। दोनों पक्षों में लिखा ना, और हमने स्टार्टिंग में पढ़ लिया कि जो भी करेंगे दोनों पक्षों में करेंगे। अब यहाँ से आठ से आठ खत्म, बचा आपके पास थ्री एक्स, और इधर बचा आपके पास कितना, माइनस का छः। ठीक हो गया, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब हमें यहाँ से तीन को हटाना, तो फिर लिखेंगे दोनों पक्षों में क्या करने पर, तीन से भाग करने पर, दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में तीन से भाग करने पर।
तीन से भाग करेंगे तो ये बन जाएगा आपका तीन एक्स बट्टे तीन। अगर माइनस तीन से भाग करते तब आपका ये चिन्ह बदलता, बट अभी नहीं बदलेगा, तो माइनस छः बट्टे तीन, तीन से तीन खत्म, तीन दूनी छः, यानी x का जो मान आएगा किससे आएगा, माइनस दो से बड़ा होना चाहिए, यही तो है, ठीक है। तो माइनस दो से बड़ा यानी इधर के आपके सारी पॉजिटिव नंबर आएंगे। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं, पहले जो कंडीशन आपको दे रखी है इसमें बोला है x एक पूर्णांक, x एक पूर्णांक, पूर्णांक में आपको पता है सारे नेगेटिव पॉजिटिव नंबर आते हैं, और जो समिका असमिका दे रखी है वो दे रखी है आपको x क्या है ग्रेटर देन माइनस टू, यानी x का मान माइनस दो से बड़ा होगा। तो यहाँ पे आप लिखेंगे x का हल क्या आ जाएगा, हल देखो माइनस दो से बड़ा यानी माइनस एक, फिर आपका जीरो, फिर प्लस एक, फिर प्लस दो, और इस तरह से आपका ये कंटिन्यू चलते रहेगा। ठीक हो गया। फिर आपको दे रखा है क्या, वास्तविक संख्या है। तो वास्तविक संख्या के लिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं नंबर दूसरा, x एक वास्तविक संख्या है, जब x एक वास्तविक संख्या है, ठीक है, x एक वास्तविक संख्या है। तो यहाँ पे जो कंडीशन दे रखी है आपको x greater than minus two, तो यहाँ पे फिर आप लिखेंगे x का हल। यहाँ पे आप साइड में लिख दीजिए कि x वास्तविक संख्या और यहाँ पे x क्या है, एक पूर्णांक है। तो x का जो हल हो जाएगा, अब ये कहाँ से कहाँ तक जाएगा, देखो माइनस दो से स्टार्ट होगा और माइनस दो से जो x का मान है माइनस दो से बड़ा है, ठीक है, तो माइनस दो से लेकर के कहाँ तक जाएगा, प्लस इन्फिनेटिव तक, ठीक है, प्लस इन्फिनेटिव तक जाएगा। क्लियर है या फिर कोई डाउट है? डाउट नहीं होना चाहिए क्योंकि अब तो ये आपको बहुत अच्छे से समझ में आ चुका है। इससे पहले देखो आपका चिन्ह कहाँ था, दूसरी तरफ था इससे पहले वाले क्वेश्चन में, तब आपका कहाँ गया था माइनस इन्फिनिटी। देखो चिन्ह आपका क्या था, दूसरी साइड था ना, तो इस चिन्ह में आपने बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। तो नंबर फोर्थ भी आपका कंप्लीट हो चुका है। चलते हैं आपके अगले प्रश्न नंबर पाँच पर। नंबर पाँच में बच्चों आपसे कहा है पाँच से सोलह तक वास्तविक संख्या x के लिए हल कीजिए। अब पहले आपको दो कंडीशन दी थी, अब यहाँ पे सिर्फ आपको एक कंडीशन दी हुई है, ठीक है। तो नॉर्मली चलते हैं वास्तविक संख्या में। देखो आपने जैसे माइनस दो से इन्फिनिटी लिख दिया, अब आपको डॉट डॉट करने की जरूरत नहीं है, सीधे सीधे लिख देना आंसर, ठीक है। तो पांचवा नंबर कलर यहाँ से थोड़ा चेंज कर देता हूँ मैं। तो जो कंडीशन दी है पहले हम उसको लिख लेते हैं, फोर एक्स प्लस थ्री क्या है लेस देन है सिक्स एक्स प्लस सेवन। तो अब मुझे क्या करना है, एक्स को अकेले करना है। अब इधर फोर एक्स है, इधर सिक्स एक्स है, अब इसका हल क्या होगा, तो हमें क्या करना है, पहले तो एक तरफ x करना है, ठीक है। अब हमको यहाँ पर क्या दे रखा है, दोनों तरफ x दिए हुए हैं, तो अब हमें पहले तो क्या कर लेते हैं, एक तरफ x कर लेते हैं। तो इसके लिए आप नॉर्मली क्या कर सकते हैं, दोनों तरफ क्या कर दो, जिधर आपके पास x छोटा है ना जैसे इधर आपके पास फोर एक्स है तो आप क्या कर दो, नॉर्मली फोर एक्स जो छोटा होगा उस तरफ आपने क्या कर देना है, बस छोटे वाले को देख लेना क्या है, फोर एक्स छोटा है, इधर सिक्स एक्स बड़ा है, तो सिंपल आप लिखेंगे दोनों पक्षों में फोर एक्स घटाने पर, दोनों पक्षों में, जरूरी नहीं है कि आप छोटा बड़ा देखें, अगर आप बड़ा वाला भी ले रहे हैं तो फिर आपको लास्ट में माइनस माइनस का देखो यहाँ पे अगर आप चार एक्स माइनस सिक्स एक्स करेंगे, माइनस का सिक्स एक्स घटाएंगे दोनों तरफ तो माइनस का टू एक्स आ जाएगा, फिर आपको वही चिन्ह आपका बदलना पड़ेगा, तो इससे अच्छा सीधा सीधा बड़ा वाला ले लेते हैं। तो दोनों पक्षों में हम लिखेंगे minus four x, minus four x की लिख रहा हूँ, सीधा सीधा लिखूंगा फोर एक्स घटाने पर, दोनों पक्षों में फोर एक्स क्या करने पर, घटाने पर। देखो गुणा या भाग करूंगा माइनस से तब चिन्ह बदलेगा, अभी सिर्फ मैं जोड़ रहा हूँ और घटा रहा हूँ तो इस कंडीशन में आपका चिन्ह नहीं बदलेगा। तो आपका आ जाएगा फोर एक्स प्लस तीन और माइनस का फोर एक्स, हमने लिखा क्या घटाने पर, चिन्ह आपका सेम रहेगा, सिक्स एक्स प्लस सात माइनस चार एक्स। अब देखो आपके पास क्या बचेगा, चार एक्स से चार एक्स खत्म, बचा आपके पास तीन, इधर बचा आपके पास छः एक्स प्लस, सॉरी छः एक्स प्लस नहीं, छः एक्स में से आपका माइनस का चार एक्स गया, बचा आपके पास टू एक्स प्लस सेवन। अगला स्टेप, अब देखो इधर हमारे पास अभी टू एक्स प्लस सेवन है, अभी एक्स को अकेला करना है, तो हम क्या लिखेंगे फिर से, दोनों पक्षों में क्या करने पर, सात घटाने पर, दोनों पक्षों में सात घटाने पर। तो जब हम दोनों पक्षों में सात घटाएंगे तो इधर आएगा तीन माइनस सात less than two x plus seven minus seven, सात से सात खत्म, सात में से जब आप माइनस का तीन करेंगे तो बचेगा आपके पास कितना, माइनस का चार, इधर आपके पास बचा कितना, टू एक्स। अब यहाँ पे टू को भी हटाना है, एक्स को सिंगल करना है, तो फिर आप लिखेंगे वापस दोनों पक्षों में दो से भाग करने पर, दोनों पक्षों में दो से भाग, तो जब आप दोनों पक्षों में दो से भाग करेंगे तो ये बन जाएगा देखो माइनस चार बट्टे दो, इधर आपका बन जाएगा दो एक्स बट्टे दो, देखो दो से दो खत्म, दो से ये खत्म, इधर बचा आपके पास माइनस दो और इधर बचा आपके पास एक्स, यानी जो एक्स का मान आएगा किससे बड़ा आएगा, माइनस दो से बड़ा आएगा। तो ये देखो आपकी वही कंडीशन वापस रिपीट हुई है कि x का जो मान है माइनस दो से क्या है, बड़ा है। तो फिर आपका अब देखो ये किसके लिए पूछा है, वास्तविक संख्या के लिए, तो यहाँ पे हम लिखेंगे x एक वास्तविक संख्या है, x एक वास्तविक संख्या है, तब x का हल, x का हल या फिर असामिका का हल, तो बताओ क्या होगा, माइनस टू से इन्फिनिटी तक, क्यों, क्योंकि वास्तविक संख्या दे रखी है, तो इसके लिए आपका क्या आ जाएगा, माइनस टू से प्लस इन्फिनिटी, ठीक है। क्यों आएगा ये मैं आपको समझा चुका हूँ। यानी x का मान माइनस दो से बड़ा, माइनस दो से बड़ा, यानी माइनस एक। देखो आपका जो मान बढ़ते हैं, देखो जब आप जीरो के इधर जाते हैं तब ये बड़े होते जाते हैं, ऐसे जब आप नेगेटिव जाते हैं तो माइनस एक बड़ा, फिर उससे माइनस दो छोटा, फिर माइनस तीन उससे छोटा, फिर माइनस चार। इस चीज़ का आपने ध्यान रखें क्योंकि यहीं पर सबसे ज़्यादा बच्चों को कन्फ्यूजन होती है। यानी अगर x का मान माइनस दो से क्या है, बड़ा है, ठीक है, यहाँ पे यही तो अभी मुँह इधर खुला तो यानी x का मान बड़ा है किससे, माइनस दो से, तो माइनस दो से बड़ा हम किधर जाएंगे, इधर जाएंगे, इधर जाएंगे। तो हमेशा देखो नेगेटिव के अपोजिट डायरेक्शन में चलता है हमारा, बड़ा बोलेगा तो इधर, छोटा बोलेगा तो इधर जाएंगे। तो माइनस दो, उसके बाद देखो माइनस एक, फिर जीरो, माइनस दो से लेकर के ये कहाँ तक चलता जाएगा, प्लस इन्फिनिटी तक चलता जाएगा। क्लियर है, ये डाउट आपके मन में नहीं रहना चाहिए। अब नेक्स्ट देख लेते हैं। अब इसमें कहा है नंबर सिक्स में, नंबर सिक्स में बच्चों हमसे कहा है three x minus seven less than five x, sorry greater than five x minus one, यानी जो थ्री एक्स माइनस सात है वो बड़ा है किससे, पाँच एक्स माइनस एक से। तो अब यहाँ पर फिर से वही एक्स वाला सिस्टम देख लो, पाँच एक्स बड़ा है तो हम यहाँ पर थ्री एक्स घटा देते हैं दोनों तरफ। तो यहाँ पर हम लिखेंगे दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में क्या करने पर, थ्री एक्स घटाने पर, थ्री एक्स घटाने पर। अब देखो ये दोनों पक्षों में मैं नहीं लिखूंगा, सीधे सीधे जो भी घटाने पर भाग करने पर, तो आप दोनों पक्ष दोनों पक्षों में अपने आप जोड़ लेना आगे, ठीक है। तो जब आप तीन एक्स घटाएंगे तो ये बन जाएगा आपका थ्री एक्स माइनस सात, फिर माइनस तीन एक्स घटाना भी है तो पाँच एक्स माइनस का एक और माइनस का तीन एक्स, इससे ये ख़त्म, बचा माइनस का सात, इधर है आपके पास पाँच एक्स, पाँच एक्स में से तीन एक्स जाएगा, बचेगा दो एक्स माइनस का एक। फिर अब दोनों पक्षों में, अब देखो पहले तो इस एक को हटाओ, माइनस एक हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, एक जोड़ना पड़ेगा। तो फिर आप लिख क्या लिखेंगे, एक जोड़ने पर, और यहाँ पे अब आपने ये ऐसा नहीं कि एक जोड़ने पर, तो आपने लिखना है पूरा दोनों पक्षों में एक जोड़ने पर, ठीक है। तो जब आप एक जोड़ेंगे तो बच जाएगा माइनस सात प्लस एक, फिर यहाँ पे बन जाएगा आपका टू एक्स माइनस एक, फिर प्लस एक जोड़ दिया, माइनस से ये खत्म, बचा आपके पास देखो माइनस सात में से प्लस का एक जाएगा, बचेगा माइनस का छः, इधर बचा आपके पास टू एक्स। अब क्या करना है आपने, वापस दो एक्स से भाग, सॉरी दो एक्स से नहीं, अब दो हटाना है, तो यहाँ पर आप लिखेंगे दो से भाग करने पर। देखो समझ में आपको आ चुका है, बस आपने लाइनें लिखती जानी लिखनी है। तो यहाँ पे जब भी मैं भाग गुणा जोड़ना घटाना लिखूंगा तो आप सामने आपने क्या जोड़ देना है, दोनों पक्षों में, ठीक है। तो अब दो से भाग करेंगे तो बन जाएगा देखो माइनस का छः बट्टे दो, क्या है, बड़ा है किससे, दो एक्स से, यानी दो एक्स बट्टे दो, तो इस दो से दो खत्म, दो तीन हो जाएगा छः, यानी माइनस का तीन बड़ा है किससे, एक्स के, यानी एक्स का मान जो है माइनस तीन से छोटा आएगा। अब छोटा है तो छोटे में आपका फिर से वही आएगी जो कंडीशन आपकी क्या थी पहले थी, ठीक है। यानी x का जो मान है किसकी तरफ खुल रहा है, माइनस तीन की तरफ खुल रहा है, तो यहाँ पे हम लिख लेंगे। अब ऊपर कंडीशन कंडीशन तो आपके वही सेम है, वास्तविक संख्या है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे x एक वास्तविक संख्या है, x एक वास्तविक संख्या है, ठीक हो गया। तो यहाँ पे आप देखो पहले जो था मान, यहीं कंपेयर कर लो देखो एक दूसरे को, कि जो x का मान है वो माइनस तीन से क्या है, छोटा है, यानी माइनस तीन से छोटा है कौन, x। तो पहले x जो था बड़ा था माइनस दो से, अब छोटा है, तो मैंने अभी आपको छोटा और बड़े की एक्सप्लेन कर दिया था। तो यानी अब ये मान क्या जाएगा, बड़ा होता जाएगा, यानी माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, इन्फिनिटिव तक चलता रहेगा। तो यहाँ पे आप लिख दीजिए असामिका का हल या फिर x का हल। तो यहाँ पे आप लिख दीजिए असामिका का हल। तो असामिका का हल क्या हो जाएगा बताओ, माइनस इन्फिनिटिव से लेकर के कहाँ तक, माइनस थ्री तक या टू तक, माइनस थ्री तक, जब भी आपकी वास्तविक संख्या की बात होगी। ठीक है, क्लियर है? डाउट तो नहीं है आपके मन में बिल्कुल भी? डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर पूछ लीजिएगा। मेन है चिन्ह, देखो अगर चिन्ह समझ में आ गया तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो इसी के साथ आपका कौन सा number, question number six complete. चलते हैं आपके अगले प्रश्न नंबर सात पर। सभी देखो ये कहाँ तक बोला है, सोलह नंबर तक क्या बोला है, वास्तविक संख्या लेने के लिए कहा है। तो वास्तविक संख्या फिर से यहाँ पे आपको दे रखा है, देखो थ्री, सिंपल आप क्वेश्चन तो आपको दे रखा है, मल्टीप्लाई करा देता हूँ मैं। देखो ये आपका थ्री एक्स बन जाए, थ्री एक्स बन जाएगा, माइनस थ्री बन जाएगा। फिर यहाँ पे दे रखा है इक्वल और ग्रेटर देन, यानी तीन एक्स माइनस तीन क्या है, छोटा है और बराबर है किसके, टू एक्स माइनस सिक्स के। इक्वल का साइन वैसे चलने तो कोई दिक्कत नहीं है। अब तीन एक्स बड़ा है दो एक्स से, तो आप क्या घटाओगे, दो एक्स घटाओगे या तीन एक्स घटाओगे, तो सिंपल सी बात है क्या, तो दोनों पक्षों में अपना आप जोड़ोगे आप बच्चों। तो मैं सिंपल यहाँ पे क्या लिख दे रहा हूँ, दोनों पक्षों में क्या करने पर, सीधे मैं जोड़ने या घटाने पर लिख दे रहा हूँ। मैं लिख देता हूँ क्या करने पर, टू एक्स घटाने पर, टू एक्स घटाने पर आपने पूरा इसको कंप्लीट करना है, ठीक है। तो जब आप टू एक्स घटाएंगे तो थ्री एक्स माइनस थ्री दिया हुआ है, दो एक्स घटाना है, चिन्ह आ गया दो एक्स माइनस छः, फिर यहाँ पे आपको दो एक्स घटा देना है। देखो माइनस दो एक्स प्लस दो एक्स खत्म, तीन एक्स में से दो एक्स जाएगा, बचेगा आपके पास एक्स माइनस तीन, इधर आपके पास कितना है माइनस का छः। अब आपको माइनस का तीन हटाना है, यानी प्लस तीन जोड़ना पड़ेगा। तो फिर यहाँ पे आप नेक्स्ट स्टेप क्या लिखेंगे, तीन जोड़ने वक्त, सॉरी दोनों पक्षों में तीन जोड़ने पर, जब आप तीन जोड़ेंगे तो x माइनस तीन प्लस तीन less than and equal minus six. अब आपको क्या करना है, प्लस तीन जोड़ना है तो प्लस तीन कर दिया, माइनस तीन प्लस तीन खत्म, बचा आपके पास क्या, माइनस छः में से प्लस तीन जाएगा, बचेगा आपके पास कितना, माइनस का तीन, यानी x का जो मान है माइनस तीन के बराबर है और माइनस तीन से छोटा है। तो वास्तविक संख्या के लिए यहाँ पे आ जाएगा x एक क्या है, वास्तविक संख्या है।
आई होप बच्चों अब आपको ये अच्छे से समझ में आने लग गया होगा। तो x एक क्या है, वास्तविक संख्या है। तो बताओ असामिका का हल क्या हो जाएगा, माइनस इन्फिनिटिव या प्लस इन्फिनिटिव आएगा, बस इतना बताओ। देखो इक्वल का साइन है तो माइनस तीन तो आना ही आना है, ठीक है। अब ये बताओ माइनस तीन, अब प्लस का इन्फिनिटिव आएगा या फिर माइनस इन्फिनिटिव आएगा, बताओ फटाफट कमेंट बॉक्स में। अब वास्तविक संख्या की बात हो रही है तो माइनस तीन से इससे सभी छोटी संख्या वास्तविक क्या हो जाएगा, माइनस तीन के बराबर और इससे छोटा। तो बताओ इसमें क्या आएगा, कमेंट बॉक्स में फटाफट इसका आंसर बताओ। तो आपका, आपने जो इसका आंसर बताया वो क्या बताया, माइनस इन्फिनिटिव, ठीक है। तो यहाँ पे नॉर्मल सी बात है कि x क्या है, छोटा है माइनस तीन से, तो ये आपका माइनस तीन से लेकर के कहाँ तक जाएगा, माइनस इन्फिनिटिव तक जाएगा। तो आई मुझे लग रहा है कि आप सभी को अच्छे से ही समझ में आ चुका है। तो माइनस इन्फिनिटिव से माइनस तीन से माइनस इन्फिनिटिव तक, ठीक है। देखो ये इक्वल का साइन है इसलिए माइनस तीन ले ले रहे हैं, और आपका ये जो x का मान है माइनस तीन से क्या है, छोटा है। X का मान माइनस तीन, यानी आप इसको अगर दूसरी तरह से बोलो तो माइनस तीन बड़ा है किससे, x से। तो ऐसे ही आपका माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच इस तरह से बढ़ता जाएगा कहाँ तक, माइनस इन्फिनिटी तक। अगला देखते हैं नंबर आठ। इसमें आपको फिर वही कंडीशन कर लेते हैं, तीन की गुणा अंदर करा देते हैं। तो यहाँ पे देखो तीन दूनी बन जाएगा छः माइनस थ्री एक्स, फिर आपका आ जाएगा देखो greater than and equal two minus two x. क्या कराया, सिर्फ दो और तीन की गुणा अंदर करा दिए। अब देखो माइनस का तीन एक्स माइनस का दो एक्स, दोनों तरफ माइनस माइनस है, तो हम क्या करते हैं तीन एक्स मैं जोड़ देता हूँ। देखो अगर माइनस का तीन एक्स है, यहाँ पे मैं प्लस तीन एक्स जोड़ दूँ तो माइनस तीन एक्स प्लस तीन एक्स जीरो हो जाएगा। इधर माइनस टू एक्स और प्लस तीन एक्स आएगा तो माइनस तीन में से प्लस का प्लस तीन में से माइनस दो जाएगा, बचेगा क्या, प्लस का एक्स बचेगा। तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, माइनस प्लस थ्री एक्स जोड़ने पर, थ्री एक्स जोड़ने पर किसमें, दोनों पक्षों में। ये आपने आगे जरूर जोड़ लेना है, नहीं तो नंबर नहीं मिलेंगे, पहले बता रहा हूँ। दोनों पक्षों में तीन एक्स जोड़ने पर, तो ये आपको बन जाएगा सिक्स माइनस थ्री एक्स। अब क्या करना है, थ्री एक्स जोड़ना है तो थ्री एक्स मैंने प्लस कर दिया, चिन्ह लगा दिए, तो आपका आ जाएगा two minus two x plus three x, ठीक है। Plus three x minus three x cancel, six sign है आपके पास। अब देखो टू आपका वैसे का वैसे रहेगा, माइनस टू एक्स में से प्लस थ्री एक्स जाएगा, बचेगा आपके पास क्या, प्लस एक्स। अब इस दो को हटाना है तो क्या करो, नॉर्मली माइनस दो कर दो, फिर से आप लिखेंगे दो घटाने पर, दो घटाने पर मतलब यहाँ पे आ जाएगा आपका छः माइनस दो, चिन्ह आपका आ गया, फिर दो प्लस एक्स माइनस दो, इससे ये ख़त्म, छः में से दो जाएगा, बचेगा आपके पास चार, और चार क्या है, बड़ा है और बराबर है किसके, एक्स के। ठीक हो गया, ये आपके पास क्या निकल करके आ गया, असामिका का, असामिका निकल करके आ गई। तो नॉर्मली अब x क्या है, वास्तविक संख्या है, यहाँ पे आप लिखेंगे x एक वास्तविक संख्या है। तो नॉर्मली आप क्या लिखेंगे, असामिका का हल क्या आ जाएगा बताओ। अब जो x का मान है वो एक तो क्या है, चार तो आएगा ही आएगा, ठीक है। अब बताओ चार से बड़ा और उसके बराबर, ठीक है, तो यह बताओ प्लस इन्फिनेटिव आएगा या माइनस इन्फिनेटिव आएगा। x का जो मान है, x का मान क्या है, चार से छोटा, ठीक है, सॉरी x का मान क्या कर रहा हूँ, चार से छोटा है ना, नॉर्मल सी बात है चार बड़ा x से, तो यहाँ पे जो आएगा वो चार से छोटा x का मान और उसके बराबर तो चार हमने लिख लिया, और इधर आ जाएगा आपका माइनस का इन्फिनेटिव। देखो नॉर्मली x का मान देखो ना, x का मान अगर यहाँ पे देखो ये होता, अगर मान लो आपको ये दे रखा होता, तब क्या है x बड़ा है, ठीक है, x बड़ा है किससे, चार से, तो आपका पाँच छः सात आठ नौ दस जाता। अब आपको कंडीशन दे रखी है, ये जो फेस है वो किसकी तरफ है, चार की तरफ है, यानी x का मान क्या चार से छोटा है। चार से छोटा का मतलब क्या, अगर इधर आपका चार है तो छोटा इधर ही तो आएगा, दो एक जीरो फिर माइनस, तो इसी तरह से आपका माइनस इन्फिनिटी से प्लस फोर तक जाएगा। क्लियर है, क्वेश्चन नंबर एट भी कंप्लीट। चलते हैं आपके अगले प्रश्न, प्रश्न नंबर नौ पर। क्वेश्चन नंबर नौ में आपसे बच्चों का है, अब यहाँ पर भी देखो वही कंडीशन है, बस अब इसको सॉल्व कैसे करना है वो देख लेते हैं। अब यहाँ पे तो एक तो देखो आपके जो चिन्ह है, ठीक है, असामिका के लिए जो आप चिन्ह यूज करते हैं छोटा बड़ा, तो इसके इधर क्या है, सभी एक्स दे रखे हैं, तो इसको हम पहले इधर ही क्या कर लेते हैं, सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, अब सॉल्व करने तो भिन्नों का जोड़ घटाना आपको आता ही है, तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे देखो हर बराबर करेंगे तो हर बराबर करोगे छः, देखो इसके बट्टे में एक आ जाएगा, दो और तीन सॉल्व करोगे छः आएगा। ठीक है, जिनको नहीं आता तो आप ऐसे करके निकाल लीजिए दोनों का, तो जब आप सॉल्व करेंगे छः आएगा। देखो छः की गुणा एक्स में कराएंगे तो बन जाएगा आपका क्या, सिक्स एक्स, फिर प्लस यहाँ पे देखो दो तीन छः, तीन बार जाएगा, तीन की गुणा एक्स में कराएंगे इस वाले एक्स से तो बन जाएगा कितना, थ्री एक्स। फिर आगे देखो आपके पास क्या है, तीन का भाग छः में दो बार, दो की गुणा एक्स से बन जाएगा आपका टू एक्स लेस देन इलेवन। ठीक है, यानी एक्स का जो भी मान आएगा वो ग्यारह से क्या होगा, छोटा होगा। तो ऊपर आप जोड़ो देखो कितना आएगा, छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह एक्स बट्टे छः छोटा है किससे, ग्यारह से। अब अगर हम देखें दोनों तरफ क्या है, सॉरी बट्टे में, अब मुझे x का मेन तो क्या है, मुझे x का मान निकालना है ना, तो x का मान निकालने के लिए देखो पहले तो मैं इस छः को हटाऊंगा, अगर छः को हटाना तो मैं क्या करूंगा, दोनों तरफ क्या करा दूं, छः से गुणा, देखो गुणा में छः आ जाएगा तो छः छः से छः खत्म हो जाएगा।
फिर यहाँ पर आप लिखेंगे छः से गुणा दोनों पक्षों में, तो ये आपका आ जाएगा ग्यारह एक्स बट्टे छः गुणा में छः लेस देन ग्यारह गुणा छः, दोनों पक्षों में क्या करा दिया आपने, छः से गुणा। तो अब देखो इस छः से छः खत्म, क्या बचा आपके पास, ग्यारह एक्स छोटा है किससे, अब ये ग्यारह संग हो जाएगा छियासठ। अब आपको ग्यारह हटाना है इधर से, तो क्या करो, नॉर्मली अभी तक आप क्या करते आ रहे हैं, भाग दे दो, तो आप लिखेंगे ग्यारह से भाग करने पर। तो जब आप ग्यारह से भाग करते हैं तो देखो यहाँ पे बन जाएगा आपका ग्यारह एक्स बट्टे ग्यारह, और जो ये मान है किससे छोटा है, छियासठ से, तो छियासठ बट्टे आ जाएगा आपका ग्यारह, ग्यारह से ग्यारह खत्म, ग्यारह संग छियासठ। तो जो x का मान आया किससे छोटा होना चाहिए, छः से छोटा है, x का मान छः से छोटा है, ठीक है। ध्यान से रखना, ध्यान से सुनना है क्या, x का मान छः से छोटा है तो वास्तविक संख्या है, x एक वास्तविक संख्या है, ठीक हो गया। तो x असमिका का हल बताओ क्या आएगा, माइनस में आएगा इन्फिनिटिव या फिर प्लस में आएगा। असमिका का हल x जो छः से छोटा है, छः से छोटा है यानी कहाँ से कहाँ तक जाएगा बताओ जल्दी से कमेंट करके। छः से छोटा है तो कहाँ से कहाँ तक जाने वाला है बताओ जल्दी से। तो छः से छोटा है यानी आपका छः से लेकर के कहाँ तक, माइनस इन्फिनिटिव तक, ठीक है। माइनस इन्फिनिटिव इधर लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो माइनस इन्फिनिटिव से छः तक या फिर छः से माइनस इन्फिनिटिव तक, तो छोटा यानी पाँच चार तीन दो एक और माइनस एक जीरो तक आपका कंप्लीट चलेगा ये कंप्लीट। नेक्स्ट अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर टेन भी लगभग वैसा ही है, तो सॉल्व करते हैं दोनों को। दे रखा है आपको x बट्टे तीन बड़ा है x बट्टे दो प्लस एक से। अब यहाँ पर अगर देखा जाए तो क्या कर सकते हैं, नॉर्मली अगर हम यहाँ पर कुछ चेंज करना चाहें तो क्या कर दो, दोनों तरफ इधर अगर मैं क्या कर दूँ तीन से गुणा करा दूँ, ये तीन खत्म हो जाएगा, फिर इधर दो से गुणा करा दूँ तो ये दो खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो वही कर लेते हैं, या फिर हम एक काम और कर सकते हैं कि दोनों पक्षों में हम छः से गुणा करा दें। देखो छः से गुणा कराऊंगा तो x बट्टे तीन गुणा छः बन जाएगा, ऐसे ही x बट्टे दो गुणा छः बन जाएगा, ठीक है। दो से ये भी खत्म हो जाएगा, तीन से ये भी खत्म हो जाएगा, मामला खत्म एक बार में, बार बार लिखने से अच्छा। अदरवाइज आप ये भी लिख सकते हैं कि पहले तीन से आप गुणा करा दो फिर दो से गुणा करा दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोनों पक्षों में क्या करने पर, छः से गुणा करने पर, तो छः से गुणा कराएंगे तो बन जाएगा आपका एक्स बटे तीन गुणा छः बड़ा है एक्स बटे दो गुणा छः प्लस एक। अब छः से गुणा हो रही है तो बेटा छः से गुणा कराएंगे तो ये दोनों पक्षों में जाएगी, ऐसा नहीं कि खाली एक के साथ ये इसके साथ घुसेगा। अभी एक गलती होते होते बच गई है, प्लस वन और यहाँ पे मल्टीप्लाई में कितना आ जाएगा छः। ठीक है, देखो तीन दूनी हो जाएगा छः, यानी एक्स, यहाँ पे देखो छः आया तो यहाँ पे दो बार जाएगा तो बन जाएगा कितना आपका टू एक्स ग्रेटर देन। अब यहाँ पे छः की अलग अलग अंतर करा दो ब्रैकेट में मल्टीप्लाई, जब आप अंदर ब्रैकेट में मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये बन जाएगा देखो x upon two multiply six और छः की गुणा एक में भी होगी तो एक गुणा छः करेंगे तो छः कम छः हो जाएगा। देखो टू एक्स बड़ा है दो तीन छः तीन आ जाएगा, तीन की गुणा एक्स में कराएंगे तो बन जाएगा आपका थ्री एक्स प्लस छः। अब अगला स्टेप मैं क्या करता हूँ, दोनों पक्षों में अब तीन एक्स बड़ा है तो मैं क्या करता हूँ इस दो एक्स को घटा देता हूँ दोनों पक्षों से। तो फिर से आप लिखेंगे दोनों पक्षों में दो एक्स। आप इसमें देखो मेनली है कि x का मान आपको अकेले करना है किसी भी तरह से, वो आप चाहे जैसा मर्जी करें, बस जो नियम मैंने स्टार्टिंग में बताया उनको ध्यान में रख करके, ऐसा नहीं कि ऐसे डायरेक्ट पहले ही खत्म कर दे सब। तो दो एक्स माइनस दो एक्स थ्री एक्स प्लस छः माइनस दो एक्स, इससे ये खत्म, क्या बचा जीरो। फिर तीन एक्स में से माइनस का दो एक्स जाएगा, बचेगा आपके पास एक्स प्लस छः। ठीक है, और अगर हम इसमें और आगे जाएं तो देखो अब प्लस का छः हटाना है तो फिर से वापस दोनों पक्षों में क्या करने पर छः घटाने पर, छः घटाने पर, तो जब आप इसमें से छः घटाते हैं तो आपके पास देखो क्या बचेगा, जीरो है, इधर माइनस का छः आ जाएगा, फिर इधर x प्लस छः माइनस का छः, माइनस छः से ये ख़त्म, इधर देखो जीरो माइनस छः आ जाएगा माइनस का छः और x। ठीक है, अब आपके पास कंडीशन क्या बन रही है, जो x है माइनस छः से छोटा है, तो बताओ माइनस छः से प्लस इन्फिनिटी या माइनस इन्फिनिटी, तो x एक वास्तविक संख्या, ये लाइन तो लिखनी लिखनी है, x एक वास्तविक वास्तविक संख्या है। तो असमिका का हल बताओ क्या आएगा, असमिका का हल बताओ जल्दी से क्या आएगा, x क्या है माइनस छः से छोटा, तो बताओ प्लस में या माइनस में, तो नॉर्मल सा आंसर है कि माइनस में जाएगा इसका आंसर, माइनस छः से छोटा, देखो माइनस छः माइनस पाँच माइनस चार लिखा मैंने इधर, माइनस सात माइनस आठ लिखा, तो माइनस छः से छोटा, तो छोटा इधर होगा या इधर होगा बताओ, इधर जाओगे तो देखो बड़ा होता जा रहा है ना मान, माइनस छः पाँच चार तीन दो प्लस में चले जाएगा ऐसे, तो माइनस छः से छोटा मतलब नेगेटिव की तरफ, तो माइनस इन्फिनेटिव से कहाँ तक, माइनस छः तक।
ठीक है, तो इसी के साथ आपका कौन सा नंबर, क्वेश्चन नंबर टेन भी हो चुका कंप्लीट, और वीडियो लगभग हमारी एक घंटे के आसपास पहुंच चुकी है। तो इसमें आपके लगभग और अगर हम क्वेश्चन देखें तो बचे हुए हैं टोटल, इसमें जो क्वेश्चन है आपके ट्वेंटी फाइव नंबर तक है, है ना। तो बाकी के जो बचे हुए क्वेश्चन है उसको हम नेक्स्ट पार्ट में देख लेंगे, क्योंकि लगातार आप एक क्लास नहीं कर पाते हैं तो दो पार्ट में टोटल हम हर एक एक्सरसाइज को कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा एक घंटे की एक आपकी क्लास है, दो घंटे से ज़्यादा आपकी कोई भी क्लास, सॉरी दो घंटे से कह रहा हूँ, एक घंटे से ज़्यादा क्लास कोई भी ओवर ना जाए। तो इसी के साथ इस एक्सरसाइज में इतना ही। बाकी के जो हमारे बचे हुए क्वेश्चन है टोटल अगर मैं इसमें बात करूँ जो टोटल बचे हुए क्वेश्चन है, लास्ट जो क्वेश्चन है वो आपका ट्वेंटी सिक्स तक है। तो इसमें आपके लगभग कितने क्वेश्चन और बचे हैं, सोलह क्वेश्चन और बचे हैं। तो नेक्स्ट पार्ट में आपके लगभग एक घंटे से पहले पहले वो कंप्लीट हो जाएगा। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में पार्ट नंबर सेकंड के साथ। तब तक के लिए सभी को शुभकामनाएं और अच्छे से तैयारी करते रहो। आज जितने क्वेश्चन देखे इन सभी को आपने अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है, और कोई भी डाउट हो, कुछ भी पूछना आप कमेंट बॉक्स में टाइम पूछ सकते हैं। ठीक है, तो ये आपने सभी क्वेश्चन देखे, दस नौ आठ सात देख लिया, फिर चार पाँच छः हो गया, चौथा हो गया, तीसरा, दूसरा, पहला और थोड़ा सा बेसिक कॉन्सेप्ट। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पार्ट के साथ। Thank you so much watching for this video.